राधे राधे बच्चों, अब हम इलेक्ट्रिक एनर्जी और पावर की बात करते हैं। ये हमारे एनसीईआरटी के टॉपिक नंबर 3.9 में गिवन है। तो हम इस टॉपिक को एक सवाल की तरह से करते हैं। सवाल है, मान लीजिए कि why one require source of potential difference that is battery to maintain current through a resistor. तो भैया हमें बैटरी की ज़रूरत क्यों है पोटेंशियल डिफरेंस को बनाए रखने के लिए? अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस लगाएँगे तभी फ्री इलेक्ट्रॉन जो हैं एक डायरेक्शन में ड्रिफ्ट होंगे। तो उनके ड्रिफ्ट को मेंटेन रखने के लिए, ठीक है, वो अब रुक क्यों जाते हैं, उनमें कॉलिजन वगैरह भी होती है, तो उनके ड्रिफ्ट को इन सब चीज़ों के ओवरकम होके मेंटेन रखने के लिए हमें बैटरी की ज़रूरत है। एक छोटे से सवाल से ये कॉन्सेप्ट हम समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक रजिस्टर वायर है जिसमें आई करंट टी टाइम के लिए फ्लो हो रही है वी पोटेंशियल डिफरेंस के अक्रॉस। हमें निकालना क्या है भाई, amount of charge passing through resistance in time T. तो current I current T time के लिए फ्लो हो रही है, तो भैया I equal to Q by T होता है, तो Q equal to I T आ गया, ठीक है। तो अब इसका मतलब टी टाइम में delta Q charge V potential difference पर गया, तो वर्क डन, भैया पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला होता है वर्क ऑन चार्ज, तो W इक्वल टू क्या हो गया, क्यू वी। ओके, अब हम ये जो वर्क डन है, ये जो एनर्जी स्पेंड हुई फ्लो को मेंटेन करने के लिए, इसे हम आई आर और वी की टर्म्स में देखना चाहते हैं। तो भैया क्यू की जगह क्या रखोगे, आई टी, तो आ गया वी आई टी. वी की जगह क्या रख सकते हो, आई आर रख दिया, आई स्क्वायर आर आ गया। भाई आई की जगह आप वी बाई आर रख सकते हो, V square T by R आ जाएगा। तो कहने का मतलब अगर एक रजिस्टर में आई करंट टी टाइम पर वी पोटेंशियल डिफरेंस पर आर रेजिस्टेंस के थ्रू फ्लो होती है, तो energy V I T, I square R T या V square T by R से देते हैं। ओके, अब हम बात करें पावर, तो भैया पावर क्या है, rate of doing work that is D W by D T. अब यहाँ पर भी देखो, जैसे आपने लिखा ना P equal to D W by D T, अपना वही बेसिक मैथ्स। कितने तरह के सवाल भाई, दो तरह के, कि वर्क टाइम ग्राफ का स्लोप पावर देगा और पावर टाइम ग्राफ का एरिया टाइम एक्सेस और पावर टाइम ग्राफ के बीच का एरिया वर्क डन देता है। तो बेसिक मैथ्स तो बहुत रिक्वायर्ड है। ओके, तो पावर क्या है? That is rate of doing work, या फिर हम कह सकते हैं कंजप्शन या कन्वर्जन या फिर प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी जिस रेट पर हो रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे कंफ्यूज मत हो भाई कि भैया प्रोडक्शन, भैया एनर्जी तो ना तो क्रिएट हो रही है ना डिस्ट्रॉय हो रही है, मालूम है भैया नहीं होती। बट जैसे अपना जो पावर हाउस है ना, इलेक्ट्रिसिटी का पावर हाउस, वहाँ पर हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कहना फिर गलत है, लेकिन उसको कहा यही जाता है कि भैया उस पावर हाउस का प्रोडक्शन ये है। उसके पीछे का सेंस ये है कि वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। लेकिन दिल पे ना लें, समझ लीजिए कि हमने लिखा है रेट ऑफ प्रोडक्शन। ओके, तो पावर का फॉर्मूला क्या था? D W by D T, D W joule, D T time, तो joule per second watt. Energy in terms of power, भैया पावर का फॉर्मूला क्या लिखे थे? वर्क अपॉन टाइम, तो वर्क क्या हो गया? पावर इनटू टाइम। ओके, तो अब हम बात करते हैं बेटा पावर का यूनिट क्या है? वॉट, टाइम का सेकंड, तो वॉट इनटू सेकंड हो गया जूल। तो अब हम समझ में आए कि भैया देखो समझना, मुझे एक जूल पावर, अ, एनर्जी को डिफाइन करना है, तो अगर कोई इलेक्ट्रिक अप्लायंस जिसकी पावर वन वॉट है सर्किट में एक सेकंड के लिए रहेगा तो एक जूल एनर्जी कंज्यूम करता है। तो इसी थीम को लेके कि एक वॉट पावर का अप्लायंस एक सेकंड रहने पर एक जूल एनर्जी कंज्यूम करता है। अब मान लो एक वॉट का अप्लायंस वन आवर रहा, ठीक है, तो ये क्या वन आवर को आप करो convert three six double zero, तो ये क्या हो गया बेटा three six double zero watt second, that is three six double zero joule. अब आप वन वॉट के बजाय थाउजेंड वॉट ले रहे हो, तो वन के मतलब थाउजेंड, तो thousand watt hour, kilo watt hour, okay. तो ये हो गया आपके पास में three six double zero into ten की पावर थर्टीन। इसको हम थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव भी लिख सकते हैं, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स भी लिखा जा सकता है। तो one kilo watt hour that is one unit, that is thirty six into ten की पावर फाइव जूल, और ये इक्वल होता है one B T U, that is board of trade unit, ठीक है। तो घर पर लाइट का जो बिल आता है भाई वो इसी यूनिट में आता है।
तो वन किलो वाट आवर को कैसे डिफाइन करोगे कि भाई हजार वॉट की मशीन सर्किट में एक घंटा रहती है, बराबर, तो वो कितना एनर्जी यूज, अ, कंज्यूम कर रही है? One unit. ओके, पावर का एक फॉर्मूला अपन और समझ लेते हैं। तो पावर क्या आता है? वर्क अपॉन टाइम। तो यहाँ से वी आई टी में टी का डिवीजन दिया, आई स्क्वायर आर टी में टी का डिवीजन दिया, V square T by R में टी का डिवीजन दिया, तो हमारे पास पावर का ये formula V I I square R और वी स्क्वायर बाई आर बनता है। अच्छा, मेरी बात सुने, समझें, अभी अपन कंफ्यूज हो सकते हैं कि भैया power directly proportional to R भी है, power inversely proportional to R भी है। तो भाई सही दोनों रिलेशन है, यूज कहाँ करना है, किस कंडीशन में ये लेना है, किस कंडीशन में ये लेना है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो ये वाला कब लेंगे? जब दो एलिमेंट में करंट सेम हो। ये कब लिया जाएगा? जब दो पर पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो। तो वन किलो वाट आवर क्या था? थाउजेंड वाट की मशीन एक घंटे अगर सर्किट में रहती है तो एक यूनिट एनर्जी कंज्यूम करती है। कुछ पॉइंट्स हैं जो ध्यान रखेंगे कि आई स्क्वायर आर टी जो है उसको जूल ने बताया था, इसलिए इसको जूल हीटिंग कहा जाता है। अब करंट भले ऑल्टरनेटिंग हो या डायरेक्ट करंट हो, Joule heating as it is है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो बल्ब हो, हीटर हो, गीजर हो, ये सब दोनों पे वर्क करते हैं। जूल हीटिंग जो है इरिवर्सिबल है, इसका रिवर्स प्रोसेस कुछ नहीं होता। भैया बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अपन अब डिस्कस कर रहे हैं, that is rating of bulb. आपने कभी देखा हो तो बल्ब पर रेटिंग लिखा हुआ होता है, जैसे पी एस वी एस, तो ये स्पेसिफाइड वैल्यूज हैं। मान लीजिए किसी बल्ब पे 60 वॉट 220 वोल्ट लिखा है, इसका मतलब ये है कि इस बल्ब को अगर 220 वोल्ट सप्लाई लाइन पर रखा जाए तो एक सेकंड में ये 60 जूल एनर्जी कंज्यूम करता है। तो क्या मतलब हुआ कि इस बल्ब को अगर 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन मिलेगी तो एक सेकंड में 60 जूल एनर्जी कंज्यूम करेगा। अब बात समझें, एक बल्ब की पावर रेटिंग पी एस वी एस है, ठीक है, इसका रेजिस्टेंस निकालना है, और क्या ये रेजिस्टेंस ऑपरेशन के साथ चेंज होता है? तो देखिए P equal to V square by R, तो R equal to V S square by P S.
ये रेजिस्टेंस जो है ऑपरेशन के साथ चेंज नहीं होता, टेम्परेचर के साथ भी उतना चेंज नहीं होता। ये हाँ टेम्परेचर के साथ चेंज होगा बट उतना नहीं होता है, ध्यान रखना। फिलामेंट की प्रॉपर्टी है। लॉन्ग यूज़ करोगे, तीन चार साल आपने बल्ब यूज़ किया तो उसके ऑक्सीडेशन की वजह से उसका टेम्प रेजिस्टेंस चेंज हो सकता है। तो इन जनरल नट सेल में बल्ब का रेजिस्टेंस ड्यूरिंग ऑपरेशन चेंज नहीं होगा। ओके, अब देखो समस्या क्या है कि आपके पास में जो बल्ब था उसकी रेटिंग थी पी एस वी एस, आपने उसको वी नॉट सप्लाई लाइन में रख दिया तो क्या, अब ऑपरेटिंग पावर क्या हो गया बेटा, V naught square by R. R की वैल्यू अभी अभी आपने पढ़ी थी V S square by P S, लगा दिए भैया वैल्यू, तो V naught square as it is, ये हो गया P S by V S square. तो आपके पास में ऑपरेटिंग पावर और स्पेसिफाइड पावर में ये रिलेशन आ गया। तीन पॉसिबिलिटीज हैं कि ऑपरेटिंग वोल्टेज स्पेसिफाइड से कम है, बराबर है, ज़्यादा है। तो जब ऑपरेटिंग वोल्टेज स्पेसिफाइड वोल्टेज से कम होगा तो भैया सेल सॉरी बल्ब डिम हो जाता है, है ना। अगर ऑपरेटिंग वोल्टेज स्पेसिफाइड वोल्टेज के बराबर है तो बल्ब जगमगाएगा अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी पर। और अगर ऑपरेटिंग वोल्टेज स्पेसिफाइड वोल्टेज से ज़्यादा है, कई बार होता है ना ज़्यादा वोल्टेज आ गया एकदम, तो क्या होगा, बूम, बल्ब फ्यूज हो जाएगा। गॉट इट? छोटा सा सवाल करते हैं, फॉर्मूला अप्लाई करना है, ज़्यादा विशेष नहीं है। बाकी अच्छे न्यूमेरिकल के लिए अपन और एक सेक्शन देखेंगे, ठीक है। तो फाइंड ऑपरेटिंग पावर, एक बल्ब की ऑपरेटिंग पावर निकालनी है बेटा, उसकी रेटिंग क्या है, 60 वॉट 220 वोल्ट। तो भैया बल्ब बनाया 220 वोल्ट पे काम के लिए है, लेकिन आप यूज़ 110 पे ले रहे हो भाई। तो फॉर्मूला आपको एज इट इज लगाना है। वी ऑपरेटिव क्या है, 110 इंटू टू ट्वेंटी मल्टी, अच्छा स्क्वायर भी है भाई, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 60, पूरा सॉल्व करोगे आपके आंसर आया 15 वॉट। तो जो बल्ब 220 वोल्ट पर काम करने पर 60 जूल एनर्जी कंज्यूम करता, वो बेचारा 110 वोल्ट पे वन फोर्थ पावर पे आ गया। ओके, अब एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान दें भैया। दो बल्ब हैं जिनकी वोल्टेज रेटिंग सेम है, ठीक है, पावर रेटिंग अलग-अलग है। तो आपके पास में क्या है कि भैया P equal to V square by R, voltage rating same है तो R is inversely proportional to P.
तो भाई जिस बल्ब की पावर कम होती है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। ध्यान रखेंगे, जिस बल्ब की पावर ज़्यादा है उसका रेजिस्टेंस कम, और जिसकी पावर कम है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। ठीक है, चलिए आज इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। एक और हम वीडियो इसका और लगाएंगे जिसमें फ्यूज़ का एप्लीकेशन होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। राधे राधे।